दोस्तो अगर आप विराट कोली को एक खतरनाग बल्ले बाज मानते हैं तुमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा दोस्तो जिम बॉम्मे के खिलाफ होने वाले एक दिवसी मुकाबले से पहले बी सी सी आई के अध्यक्ष सौरफ गांगुली ने भारती टीम की प्लेइंग 11 में बड़ा बदलाव कर दिया जियां इस महान किलाडी को टीम से बाहर कर कई धुरंधरों की टीम में एंट्री कराई रातो रात वापसी कराई है आखिरकार सौरफ गांगुली ने किस किलाडी को बाहर करके किस की वापसी कराई है और क्या रहने वाली है भारती टीम की पूरी प्लेइंग 11 ये सब तो आ जानते हैं भारत और वेस्ट इंडीस की टीम के बीश में 18 आउगस्त से टीन एक दिवसी सीरीज का दौरा शुरू हो जाएगा जुसके लिए भारती टीम में चल रही जिंबॉम्बे रवाना हो गई है और आपको बता दे कि इस सीरीज के शुरू होने से काफी दिन पहले बी सीरीज के लिए लेकिन अभी अभी BCCI ने एक चोका देने वाला फैसला किया है इन्होंने शिकरदवन की जगए अब केल रहुल को टीम इंडिया का कप्तान बना दिया है और शिकरदवन के इस्थान पर अब केल रहुल भारती टीम की ओपनिंग करेंगे साथी साथ यही भा पॉंबे के खिलाफ ओपनिंग में आकर एक बार फिर से ताबड तोड़ शतकिय पारी खेल सकते हैं दोस्तों अब हम आपका जाता समय ना लेते हुए आपको सौरफ गांगुली के प्लेंग 11 के बारें बताते हैं और दोस्तों इन्होंने प्लेंग 11 में किसे रखा ये सारी च लाव करके केल राहुल और इशान केशन को ओपनिंग में परखना चाहेगी क्योंकि ये दोनों ओपनर बल्ले बाज नी हैं और इनको ओपनिंग करने का काफी अनुभवी है इसके लावा आगर हम टीम के मिडल ओर्डर की बात करें तो टीम के मिडल ओरको समभालने के लिए दीपकुड़ा, संजू सैम्सन और राहुल त्रिपाटी रहने वाले हैं क्योंकि ये सभी खतरनाक बल्ले बास हैं खास कर दीपकुड़ा और संजू सैम्सन का प्रदशन तो आपने वेस्ट इंडीज के खिलाफ खेली जा रही टी-20 सिरीज में भी देखा होगा कैसे इन दोनों ने अपने बल्ले से खतरनाक प्रदशन करके भारती टीम को जीत दिलाई थी इसके लावा अगर आप भारती टीम में आल राउंडर की बात करें तो भारती टीम में अक्षर पटेल और वाशिंटन सुंदर दो आल राउंडर रहने वाले हैं और यही दोनों भारती स्पिन गेंदबाजी का जिम्मा भी संभालेंगे और इसके लावा अगर हम टीम में फास्ट बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करें तो फास्ट बॉलिंग डिपार्टमेंट की भूमिका निभाने के लिए क्योंकि यह सभी युवा तेज गेंदबाज हैं और BCCI हमेशा से ही भारती टीम में युवा के लाड़ियों को प्रतिभा दिखाने का मौका दे दी है इसलिए ही सारफ गांगुली ने भी भारती टीम की प्लेइंग 11 में इन्हें रखा है दोस्तों ये रहने वाली है सारफ गांगुली के द्वारा जारी की गई पहले एक दिवसी मुकाबले के लिए भारती टीम की प्लेइंग 11 वैसे दोस्तों इस प्लेइंग 11 को दस में से आप कितने नंबर देना चाहेंगे इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटीब चैनल को दन्यवाद